जिनके पास पैसा है वो हेलिकॉप्टर सोड़ेंगे, हवाई जास सोड़ेंगे हिटलर के जवाने में केवल एक मंत्री हुआ करता था प्रपोगंडा मिनिस्टर लेकिन ये सरकार में पूरे के पूरे लोग उपर से पीछे बैटे लोग जूदा प्रपोगंडा के अलावा कुछ नहीं करते हैं और ये भार्दी जन्ता पार्टी के लिए उल्टी गिंती की शुरुआत है जिनके पास पैसा है वो हेलिकॉप्टर सोड़ेंगे हवाईजास सोड़ेंगे कम से कम इन चुणाओं में हमें अपनी लोकल लीडर्शिप को भी उनका नित्त देखने का मौका मिलता है और सोचिए बिना प्रचार की या संग्ठन ने जो तागत दिखाई है आप देखिए कि समाज़ादी पार्टी की परफॉमेंस पहले से बैतर है उनकी कहीं न कहीं जिम्यदारी बनती है कि जो समिधान में और जो नियम है जो कानून उसके तहत तो चलें लेकिन इधर भारती जन्ता पार्टी ने अधिकारियों को भी अपना पार्टी का सदस्य बना दिया है जो भारती जंता पार्टी कहेगी वही कानून है अभी मैं बेवर के लोगों से मिलके आया जो पार्टी का जीत गया सदस चेर्मेन जो बन गया उसे बैठाया और सटिमीट दूसरे को दे दिया मैंनपुरी में कल मैं खुद 11 बच के 40 मिनिट पर उससे पहले मैंने जिलादिकारी महोदय से कई बार बात की बोले न्याय होगा बिलको नियम से काउंटिंग होगी और वहाँ पर एक एक कारकरता कह रहा था बेहिमानी होगी बेहिमानी करेंगे बहाती जिनता पार्टी को जिताएंगे मेरी लगबग आठ है नौ बार डियम मैंनपुरी से बात होई जब मुझे लगा कि ये जिलादिकारी कुछ नहीं कर सकते मैंने जहनबूश करके कोशिश की कमिश्णर से बात करूँ पहली बार किसी कमिश्णर से मैंने बात की मैंने कमिश्णर से कहा कि मैंनपुरी में बेमानी हो रही है कमिशन ने का मैं दिखवाता हूँ 11.40 की बात है उसके बात हुआ कि पुलिस के बड़े अधिकारी से बात हुई बड़े अधिकारी कह रहा है कि मुझे डिर है इस बात का क्या पत्थर वाजी रात में नहो कहीं जनता आईजी, कमिशनर, डियम और सीडियो बेमानी कर रहा हो कितने बोट से हरा दिया 200 से कम बोट से हरा दिया जो लोधी समाज का नेता 4000 से ज़्यादे जीत रहा था रात तक काउंटिंग चलाई और कितने से हरा है 200 से कम बोट से बेवर में जिसको जीत मिल गई थी कहा कि बैठो अभी सेटिफिक्ट मिलेगा सेटिफिक्ट उसे नहीं दिया जो हारा हुआ तो उसे सेटिफिक्ट दे दिया बीजेपी ने ये एटा की लोग बैठे चेर्मेन चुनाव लड़ रहे थे कौन से महले में नहीं तस्वीर हैं आपने नहीं देखी किया पुलिस में जहां बोट नहीं डालने दिया तो भारती जंता पार्टी ने लोगतंतर की हद्या कर दी है अब लोगतंतर नहीं बचा आजादी नहीं है पावंदियां और केवल जूट बोलना प्रोपोगंडा पे चलना है हिडलर के जमाने में केवल एक मंत्री हुआ करता था प्रोपोगंडा मिनिस्टर लेकिन ये सरकार में पूरे के पूरे लोग उपर से नीचे बैटे लोग जूटा प्रपोगंडा के अलावा कुछ नहीं कर रहे है इसलिए ये चुनाओ लूट चुनाओ था और लूट चुनाओ का ही परड़ाम आपको दिखाई दे रहा है और भार्दी जनता पार्टी के ल को कहां का उधारन दिया मैंने मेनपूरी का उधारन दिया जहां पर अभी अभी चुनाओ उआ जो लोदी समाज का समाजवादी पार्टी का प्रतियासी चार हजाल से जादे बोटों से जीत गया था उसे रात भर काउंटिंग चला करके 200 से कंबोट से अरा दिया यह बैठे है चेर्में नजाने कितने महले बता सकते हैं जहां पर बोट नहीं डालने दिया लोगों को निकल नहीं दिया तो क्या अधिकारियों की जिम्मेदारी भारती जंता पार्टी ने यह दी है कि जो मद्दाता उसको बोट नहीं डालने आपके तो इल्लीगल एठा में क्या एक ही समाजवादियों को घर इल्लीगल है हमें तो खुशी होगी जिस समय पर इल्लीगलों की बिल्डिंगों की गिंती होगी सबसे ज्यादा इल्लीगल अगर किसी के निकलेंगे तो भारती जंता पार्टी के तो क्या समजवादी पार्टी के कोशिस रहेगी कि जिस तरीके से जंता समर्थन दे रही है उस समर्थन को और बढ़ाया जाए तो आप तो पड़े लेखे बुद्धी जीवी हैं मैं क्या कहूं बीजेपी क्या कही कम से कम आपको सच बताना चाहिए कि बीजेपी किस रास्ते पर रहे जी आप करनाटक की जो हार होगे भारति इंत्य पार्टी जी उस पर आपकी क्या मैने‌आ वाला की दिया था पणसेते मधरिया फिर भी दे दोूं कि जो राजनीत नकारातमक थी नफृत भरी थी भेदवाब की थी जूटे परचार की थी वो करनाटक की मद्दाताओं ने खतम कर ली और ये भारती जंता पार्टी के लिए उल्टी गिंती की शुरुआत है उत्तरप्रदेश में भी यही परणाम होंगे पिशली बार भी मशिनरी का जिस तरीके से दूर्पयोग हुआ जिस तरीके से पैसा का दूर्पयोग हुआ समाजवादी लो झाल